दोस्तों नमस्कार, आपके घर में हो महालक्ष्मी का प्रवेश, मैं हूं देवेश। दोस्तों रोजाना सुबह और शाम हम आपकी सेवा में छह महत्वपूर्ण खबरों का मजेदार एनालिसिस लेकर आते हैं, इसलिए आप हमारे चैनल मजेदार एनालिसिस को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। उसी क्रम में हम चर्चा करेंगे कि Greece ने भाई साहब भारत की मदद करी थी पाकिस्तान को बैटरी ना देकर, तो भारत ने ग्रीक का एहसान उतार दिया है भाई साहब। तो Ukraine को हथियार बेच के पाकिस्तानी सेना ने कितना मोटा पैसा कमाया है। ये भैया पाकिस्तानी रूस को बेवकूफ बना रहे हैं, या कहो कि रूस जानबूझ के बेवकूफ बन रहा है। तो उधर Musk साहब ने भैया जी BBC की लंका लगा दी है। BBC को जो BBC को जिस बात का घमंड था वही घमंड चकनाचूर हो गया है। तो हमारी जो फाइनेंस मिनिस्टर है उन्होंने अमेरिका में जाके अमेरिका को ही ढंग से कड़वा ज्ञान पिला दिया है। तो भैया जी मोदी सरकार की जो Gold Import को रोकने के लिए कई सारी स्कीम्स आई थी, उनसे कितना प्रॉफिट हुआ है, कितने Gold का इंपोर्ट रुका है, असाधारण सफलता है ये मोदी सरकार की। चर्चा करेंगे आज के video में। ये हर घटनाक्रम एक से बढ़कर एक है, आपको पक्के से मजा आएगा, आनंद के साथ video देखिएगा। साथ में दोस्तों आगामी 14 अप्रैल को पड़ रही है अंबेडकर जयंती, तो आप सभी के आग्रह के अनुसार 50% तक का जो भारी भरकम डिस्काउंट है वो उपलब्ध है Atmanirbhar investor futures and option course के लिए। इसी video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, उस पर क्लिक करके व्हाट्सएप ओपन होगा, वहां आपको कोड देना है जय हो श्री चार्ट महालक्ष्मी जी की। ये कोड अंबेडकर जयंती तक एप्लीकेबल रहेगा, लाभ उठाएं, डिस्काउंट का लाभ उठाएं, कोर्स ज्वाइन कीजिएगा। अब दोस्तों चर्चा करने के पहले आप हल्का सा मैप को देखिए। ये है भैया मेडिटेरेनियन सी, इतना बड़ा समुद्र है और इसके ऊपर यहाँ आपका Greece है और भैया यहाँ टर्की है भाई साहब। तो भारत जो है युद्धाभ्यास कर रहा है Greece के साथ मिलके। कहाँ कर रहा है भाई साहब? वो कर रहा है मेडिटेरेनियन सी में। हम कर रहे हैं तैयारी लड़ने की, ज्वाइंट ऑपरेशंस की। सुखोई और रफाल लड़ाकू विमान भारत ने भेज दिए हैं। आपको जानकारी होगी पाकिस्तान जो यहाँ पर बैठा हुआ है इसको जो है चाहिए थी पनडुब्बियों की बैटरी Greece से आनी थी, लेकिन भैया Greece ने मना कर दिया, तो भाई पनडुब्बियां जाए बाढ़ में डूब जाए, हम तुमको बैटरी नहीं देंगे। तो इस प्रकार Greece ने भारतीय हितों को पूरा किया था भाई साहब। तो अब भारत और Greece की आर्मी एयरफोर्स के बीच में इंटर ऑपरेबिलिटी बढ़ाई जा रही है। आज से आज साथ मिलकर खेल रहे हैं, कल साथ मिलकर लड़ेंगे भी। टर्की और पाकिस्तान के बीच में जो नेक्सस है, जो गठबंधन है, उसको संतुलन में रखने का एक ग्रीक का प्रयास है। और भारत तो भाई साहब हम जो है मानवता को दृष्टिकोण में रखते हुए टर्की की मदद भी करेंगे, लेकिन ये लातों के भूत हैं, बातों से तो मानेंगे नहीं, इसलिए Greece के साथ युद्धाभ्यास भी करेंगे। हर चीज के लिए भैया पहले से ही तैयार करना है। संधि करेंगे लेकिन साथ में सावधान रहेंगे। और ये बात हमें किसने सिखाई है भैया जी?
स्वयं छत्रपति शिवाजी महाराज ने। इसलिए हमें अपने पूर्वजों के द्वारा बताए गए रास्ते से बिल्कुल एक इंच नहीं हटना है, सजग और चौकन्ने बने रहना है। मुलाकात करने जाएंगे लेकिन साथ में कटार भी लेके जाएंगे भाई साहब। अब दोस्तों कहा जाता है कि आमतौर पर देश के पास आर्मी होती है, लेकिन पाकिस्तान के केस में आर्मी के पास देश है। और उसी का परिणाम देखिए कि पाकिस्तान ने Ukraine को हथियार बेचे, 300 मिलियन डॉलर का पेमेंट ऑलरेडी आ गया है, 300 मिलियन डॉलर का और आना है भैया पेमेंट। ये जो है हथियारों से पैसा कमा रहे हैं और 80% प्रॉफिट, सोचो आप, हथियार बेचने से जो 80% प्रॉफिट निकलेगा वो सीधा रावलपिंडी जा रहा है पाकिस्तानी आर्मी के पास। मतलब देश में लोग आटे दाल चावल के लिए लाइन में लगे हैं, एक के ऊपर दूसरा आदमी चढ़ रहा है, कुचल रहे हैं लोग, लेकिन भैया पाकिस्तानी आर्मी प्रॉफिट मेकिंग कर रही है। जो आर्मी कर रही है वो तो हमें समझ में आ रहा है, वो तो उनकी फितरत है। लेकिन बड़ा सवाल ये है कि भैया रूस क्या कर रहा है, मतलब जिनको कौन सा पागलपन सवार है। रूस हमेशा इसी चक्कर में लगा रहता है कि साहब इंडिया को कंट्रोल में रखना है तो भैया पाकिस्तान को साथ में रखो। अरे भैया आपको पाकिस्तान की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट भारतीय हितों को पूरा करते रहें, भारतीय समस्याओं का समाधान करते रहें, तो हमारी दोस्ती मजबूत अपने आप हो जाएगी। ये पाकिस्तान को बीच में लाके अगर आप होशियारी दिखाना चाह रहे हो भैया जी, तो देख लो आपका पोपट हो गया यहाँ पे, देख लो आपका पोपट हो गया। आप जो है कच्चा तेल देने की फिराक में थे डिस्काउंट पे, दे लो इनको डिस्काउंट पे भैया पाकिस्तानियों को। ये तो भैया Ukraine को हथियार दे रहे हैं, ये वही हथियार दे रहे हैं, वही गोली गोला मोर्टार दे रहे हैं जिनसे रूसी सैनिकों का खून बह रहा है। पुतिन साहब क्रेमलिन में बैठे हो, थोड़ा दिमाग भी लगाओ, ऐसे कैसे काम चलेगा भाई साहब। अब दोस्तों आपको जानकारी होगी भारत सरकार ने समय समय पर कई सारी स्कीम निकाली हुई है, जैसे कि सॉवरेन Gold बॉन्ड निकाला हुआ है, गोल्ड बीज निकाली हुई है, तमाम सारे गोल्ड ईटीएफ निकाले हुए हैं, जिसका उद्देश्य ये था कि लोग जो है फिजिकली, जिसका उद्देश्य ये था कि लोग जो है फिजिकली सोना ना खरीदें, क्योंकि ये जो सोना हम खरीदते हैं ये अधिकांश विदेशों से इंपोर्ट करना पड़ता है। तो भारत सरकार ने इसको रोकने के लिए स्कीमें बनाई थी। परिणाम देखिए आप, पचास हजार करोड़ का लाभ हुआ है भाई साहब। ये जो पचास हजार करोड़ का सोना है, इसमें अगर सोना आप खरीदते तो भैया पिचासी टन सोना मिलता भाई साहब। मतलब पिचासी टन सोने का जो इंपोर्ट है वो रुक गया है सिर्फ सॉवरेन Gold बॉन्ड और गोल्ड ईटीएफ्स के कारण। तो क्या है, जो हमारा पैसा है, हमारा जो डॉलर है, वो जो कि इस गोल्ड को इंपोर्ट करने पे खर्च होता, वो खर्च नहीं हुआ है। तो जो स्कीम्स हैं लगातार चल रही हैं, उसका लाभ मिल रहा है। और दोस्तों अब चूंकि डेट म्यूचुअल फंड्स पर जो मिलता था इंडेक्सेशन का बेनिफिट वो हट गया है, तो सॉवरेन Gold बॉन्ड और भी अच्छे हो गए हैं, क्योंकि यहाँ पर अभी भी बेनिफिट मिल रहा है इंडेक्सेशन का, अगर सोने का दाम बढ़ता है और साथ में महंगाई भी बढ़ती है, तो जो महंगाई बढ़ी है उसका इफेक्ट निकाल के आपको जो लाभ होगा उसी लाभ पे आपको जो है टैक्स देना पड़ेगा। तो टैक्सेशन की सेविंग के लिए भी सॉवरेन Gold बॉन्ड ज्यादा बेहतर है डेट म्यूचुअल फंड के नजरिए से। हम यहाँ पे कोई खरीदने बेचने की राइट ऑफ रिकमेंडेशन नहीं दे रहे, हम सिर्फ यह कह रहे हैं कि हमारी इकोनॉमी को बैलेंस में रखने के लिए भारत सरकार ने जो प्रयास किए हैं वो भैया जी अब परिणाम दिखा रहे हैं आपके सामने। अब दोस्तों बड़े-बड़े जो विद्वान लोग हैं वो दिन रात भारत को गालियां देते रहते हैं, उपदेश देते रहते हैं कि भारत ने ये करना चाहिए वो करना चाहिए। हमने कहा इनसे कि तो आपका जो पूरा ज्ञान है क्या वो भारत के लिए है। अरे भैया तालिबान को दो ज्ञान, उनको ज्यादा जरूरत है आपके ज्ञान की। देखो आप इन्होंने क्या किया है, महिलाओं को भैया जी गार्डन में निकलने से भी रोक लगा दी है। सोचो रेस्टोरेंट में नहीं जा सकती महिलाएं। ये है दमन चक्र। और जो लोग कहते हैं कि साहब मानवाधिकार, फ्रीडम ऑफ स्पीच, भैया जी क्या चल रहा है Afghanistan में? और इसके दोषी कोई तालिबान नहीं है, इसके दोषी भैया बाइडेन बब्बा हैं, व्हाइट हाउस में बैठे हुए। और दोस्तों आज तक, आज तक भैया दो तीन साल होने को आए हैं, दुनिया में पूरी मीडिया चुप बैठी हुई है, बाइडेन को दोष देने की हिम्मत किसी में नहीं है भाई साहब। क्यों नहीं है? कारण आपको भी पता है भैया जी। जो मीडिया बाइडेन को सपोर्ट करती है, क्योंकि बाइडेन बैठे हुए हैं जॉर्ज सोरस की जेब में, पर्स में बैठे हुए हैं, और जॉर्ज सोरस ही पूरी मीडिया को चलाते हैं भैया। तो भाई साहब इसलिए कोई बाइडेन को टारगेट नहीं कर रहा है, क्योंकि अगर ये तालिबान पे सवाल लगाएंगे तो सीधा सा सवाल उठेगा कि Afghanistan को छोड़ के भगे कौन थे? बाइडेन भगे थे। और बाइडेन का कहना क्या था कि भैया पैसे बचाना है, पैसे बचाना है। आपने Afghanistan से भागे थे और युक्रेन में आपने उससे ज्यादा पैसा बांट दिया भाई साहब, क्या है मतलब ये युक्रेन में क्यों बांट दिया आप? और भैया अमेरिकन जनता पता नहीं भाई साहब क्या खाए बैठे हैं हम, उनको तो भैया अभी तक पता नहीं है। अमेरिकन खर्चे का हिसाब जर्मनी के लोग निकालते हैं, सोचो आप, उनको तो फुर्सत ही नहीं है, फुर्सत ही नहीं है कैलकुलेट करने के लिए। वहां की जनता है, जो युवा है वो अभी भी लाइन में खड़े हैं भैया, उनको लोन माफी चाहिए, ले लो लोन माफी। इसी बीच दोस्तों हमारे देश में भी बहुत सारे विद्वान लोग हैं, वो कहते रहते हैं कि हम इंडिपेंडेंट हैं, हम स्वतंत्र हैं, हमारी बात का भरोसा कीजिए, हम जो है फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, मानवाधिकारों के लिए लड़ते हैं। रवीश कुमार हो गए, वायर हो गए, स्क्रॉल हो गए, दिन रात यही कहते रहते हैं। और वो सीखे कहाँ से हैं? कोई ऐसा थोड़ी है कि उन्होंने ही सीखना चालू किया है भैया, वो BBC की उल्टी चाटते हैं, BBC की उल्टी उनके लिए रबड़ी होती है। तो BBC भी यही करता था कि हम तो इंडिपेंडेंट हैं, हम तो इंडिपेंडेंट है, हमारी बात का भरोसा करो। देख लो Musk ने मस्का लगा दिया ढंग से इनके मुंह पे, उनने मना कर दिया भैया हम तो जो है तुम्हारा लेबल नहीं बदलेंगे, आपका जो है गवर्नमेंट फंडेड थे, गवर्नमेंट फंडेड हो रहोगे। और Musk साहब ने वो बात कही है जो आप लोग हमेशा से कह रहे हो कि दुनिया में हर मीडिया बायस है, कोई अनबायस्ड हो ही नहीं सकता, अनबायस्ड हो ही नहीं सकता। और आचार्य चाणक्य ने ये बात बताई थी किसको? महाअमात्य को, जो कि धनानंद के महामंत्री थे, उनको बताया था। महाअमात्य ने कहा कि अरे यार हम तो जो है निष्पक्ष हैं। तो आचार्य चाणक्य ने उनसे कहा था कि यदि आप ये सोचते हो कि आप इस विवाद में निष्पक्ष बने हुए हो तो आप इफेक्टिवली धनानंद की मदद कर रहे हो। यदि सत्य और असत्य की लड़ाई में आप निष्पक्ष हैं तो आप असत्य का साथ दे रहे हैं। ये बात आचार्य चाणक्य ने समझाई थी किसको? महाअमात्य को। फिर भी उनके पल्ले नहीं पड़ी थी। बड़ी बात क्या है? बड़ी बात ये है कि ये भारत के भी जो लेफ्ट लिबरल एक्सपर्ट्स हैं तो दिन रात बोलते रहते हैं कि हम तो इंडिपेंडेंट हैं, सब भैया जी डिपेंडेंट हैं, फॉरेन फंडिंग पे डिपेंडेंट है। और जरूरी नहीं कि पैसा आप जो है नगद दे दो ना ना, इनके बच्चों को स्कॉलरशिप मिल जाएगी, इनकी थाईलैंड की, मालदीव की, मलेशिया की, मॉरिशस की ट्रिप को फाइनेंसिंग मिल जाएगी, इनके घर बन जाएंगे, घरों में रेनोवेशन हो जाएगा, फर्नीचर लग जाएगा, तमाम तरीके हैं भैया। किताब जो निकालते हैं जो लोग कि हमारी ये जो जीवनी है उस किताब की एक लाख प्रतियां खरीद लेंगे, वो बिल्कुल लीगल तरीका है, वो तो वो तो लीगल तरीका है। आप किताब लिख दो, किताबों की एक लाख प्रति खरीद लेंगे वो लोग, विदेशी लोग। तो कुल मिला के इस तरीके से देश विरोधी प्रोपेगेंडा को फंड किया जाता है और BBC को खुद को सरकार से पैसे मिलते हैं। Musk साहब ने ट्विटर पे भैया जी इनकी पोल खोल दी, माथे पे लिख दिया इनके कि तुम तो भैया सरकारी पैसा खाए बैठे हो, सब बिलबिला रहे हो उस बिलाव की तरह। इसी बीच भैया जी मैडम गई हैं अमेरिका, तो अमेरिका में उन्होंने अमेरिका को ढंग से ज्ञान पिला दिया है, वो भी कड़वा वाला। अमेरिका से कहा है कि तुम जो है इतना हल्ला करते रहते हो कि भारत में मुस्लिम सुरक्षित नहीं है, तो ये बताओ इनकी आबादी कैसे बढ़ रही, ये बताओ कैसे आबादी बढ़ रही। दूसरा, सुरक्षित माइनॉरिटी कहाँ नहीं है? पाकिस्तान में नहीं है, जहां आप दिन रात पैसा देते रहते हो। आईएमएफ को बाइडन बब्बा धक्का दे दे के निकालते हैं कि जाओ जाओ बातचीत करो। सही बता रहे हैं, आईएमएफ पे चाबुक पाड़ रहे हैं, आईएमएफ में जूते मार रहे हैं बाइडन कि जाओ बेल आउट दो, तो आईएमएफ कहाँ घसीट रहा, इसलिए पैसा नहीं दे रहा वो। पॉइंट क्या है कि ये पाकिस्तान को पालते हैं भाई साहब, और पाकिस्तान में माइनॉरिटीज की हालत क्या है, तो भैया जी ये देखो चुप बैठे हैं ऐसे। तो यही बात निर्मला सीतारमण मैडम ने बता दी कि भैया जी जिस निवेशक को दिक्कत है, जो निवेशक गार्डियन न्यूज़पेपर पढ़ता है, BBC को पढ़ता है, भैया जी उससे एक आग्रह है कि आप धरती पे आके, जमीन पे आके देखो, कि भैया पीड़ित कौन है और दोषी कौन है, जबकि जमीन पे पीड़ित है हिंदू, लेकिन अखबारों में उसी हिंदू को दोषी बताया जाता है भाई साहब। इसलिए आप अखबार जिन पढ़ो, अखबार मत पढ़ो, जमीन पे आकर देखो, आपको सच्चाई, दूध का दूध पानी का पानी अपना आप हो जाएगा। तो निवेश को हमें आकर्षित करना है, कोई अमेरिकियों को थोड़ी हम सफाई दे रहे हैं। देखो जो विद्वान एक्सपर्ट हैं भैया जी, वो तो किसी की नहीं सुनते, उन पे आज भी भैया जी अठारह सौ सत्तावन का भूत चढ़ा हुआ है। उनको आज भी पता है कि अठारह सौ सत्तावन में हिंदुओं ने क्रांति करी थी उनके खिलाफ, तो उनकी घड़ी अटकी हुई है भैया, इसलिए इनको छोड़ो। बड़ी बात कर चलती है कि भारत जो है अब आत्मनिर्भर बन रहा है, दुनिया से जुड़ना नहीं चाहता, तो मैडम ने कहा ऐसा कुछ नहीं है, हम भैया दुनिया से व्यापार बढ़ाना चाहते हैं, लेकिन साबुन तेल जैसी चीजें, खिलौने विलौने ये भारत में बन सकते हैं, तो हम इनको इंपोर्ट क्यों करें, ये बड़ा सवाल है। दूसरा, सब कहते हैं ग्लोबलाइजेशन ग्लोबलाइजेशन, तो भैया जी ऐसा कैसा ग्लोबलाइजेशन है कि उसका लाभ केवल चाइना को मिलता है? तो अगर ग्लोबलाइजेशन हितकारी है तो सबके लिए होना चाहिए, ये नहीं कि ग्लोबलाइजेशन के नाम पे सिर्फ चीन को पालो पेशो, छिपकली को आपने ड्रैगन बना दिया, छिपकली को आपने ड्रैगन बना दिया, तो ये नहीं चलेगा। आप जो है पारदर्शिता, ट्रांसपेरेंसी लेके आइए, तब मजा आएगा, नहीं तो ऐसे काम ना चले है भैया। अब दोस्तों आप में से जो शेयर मार्केट में शुरुआत कर रहे हैं वो सीख लीजिए टेक्निकल एनालिसिस और फंडामेंटल एनालिसिस की कलाएं और बाजीराव की वेल्थ क्रिएशन स्ट्रेटजी, ये तीनों हम सिखा देंगे आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स के माध्यम से। और साथ में शेयर मार्केट में जब गिरावट होती है तब भी पैसा बन सकता है, मार्केट वहीं का वहीं रहे तब भी पैसा बनेगा। आत्मनिर्भर फ्यूचर्स एंड आत्मनिर्भर ऑप्शन कोर्स में जो हमने पढ़ाई है आचार्य चाणक्य की हेजिंग स्ट्रेटजी, ये सब कोर्स एक से बढ़कर एक हैं, आपको बना देंगे सबसे बड़ा। आगामी अंबेडकर जयंती के उपलक्ष्य पे मिल रहा है पचास परसेंट तक का डिस्काउंट। इसी video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, क्लिक करके व्हाट्सएप ओपन कीजिएगा, वहां आपको कोड देना है जय हो श्री चार्ट महालक्ष्मी जी की। जैसे ही कोड देंगे ये डिस्काउंट आपके लिए उपलब्ध हो जाएगा, लाभ उठाएं। video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।